हेलो हाँ जी, गुड मॉर्निंग एंड सबने राम राम। I hope everyone is fit and fine. आज अपनी क्लास रहेगी फोर्थ क्लास फरवरी 2022 के CURRENTAFFAIRS की, और ये अपनी वीकली क्लासेस हैं। एक महीने के CURRENTAFFAIRS अपन एक वीक में टारगेट कर रहे हैं कि अपन उसको कंप्लीट करें। And Vivek Saumya good morning. Audio video ठीक आ रहा है सेशन का? And before starting the session about me, my name is Dr. Amit. I am an MBBS qualified HCS and given UPSC mains 5 times, interview 3 times. तो फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और अकेडमी के एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। पीआईबी और संसद टीवी की क्लासेस भी आपकी रिज्यूम हो जाएंगी। सिक्स टू सेवन ए एम अपनी ये क्लास रह रही है, फाइव डेज कर रहे हैं। नोट्स वगैरह सारे जो है टेलीग्राम चैनल पे अपन ने प्रोवाइड करा रखे हैं, ठीक है। UPSC HCS के HCS का और UPSC का जो जीएस का बैच है लाइव अभी एट प्रेजेंट ARJUNA BATCH वो, और प्लस सोशियोलॉजी बैच, तो ये दो बैचेस हैं। इनसे रिगार्डिंग अगर प्रिपरेशन में किसी को हेल्प चाहिए तो they can contact. Now let us start. Okay Vikas, good morning. देखो सबसे पहले आज अपन करेंगे सोशल इश्यूज। इकोनॉमी तक अपन ने कर लिया था, सोशल इश्यूज के बाद वाले जो भी CURRENTAFFAIRS हैं वो अभी अपन देखेंगे। देखिए सबसे पहले न्यूज आ रही है हेल्थ, स्टेट हेल्थ इंडेक्स। तो ये हेल्थ इंडेक्स आपका नीति आयोग जो है वो रिलीज करता है। पहली चीज तो आपको ये ध्यान रखनी है, नीति आयोग का एक अपना सेपरेटली प्रिपेयर करके रखे पेज, जिसमें नीति आयोग के द्वारा जो भी रिपोर्ट रिलीज करी जाती है, ठीक है, इंडेक्स रिलीज करा जाता है, तो उसको आप एक में ही नोट डाउन करते रहे। NITI Aayog is very very important. ऐसे ही इन्होंने जो रिपोर्ट इसी में ही आपकी एक रिपोर्ट भी रिलीज करी है, healthy states and progressive India. तो ये दोनों चीजें याद रखेंगे। बेसिकली वो मेजर करना चाहते हैं, एनुअल टूल है to assess the performance of the state in the UTs. तो इसमें आ, मतलब जैसे मान लीजिए हरियाणा है, पंजाब है, आपस में कंपेयर करने में थोड़ी सी हेल्प रहेगी, तो इसलिए रहता है इट इज अ वेटेड। तो जो अपना इंडेक्स है it is a weighted compound index based on 24 indicators in grouped under the domain of health, outcome, governance and information, key input and processes. तो मोटे मोटे तौर पे ध्यान रखना है कि 24 आपके यहाँ हैं, और जो स्कोरर्स हैं ये तो पुराना हो गया कि भाई केरला, तमिलनाडु, तेलंगाना। मेंस के हिसाब से आपको ध्यान रखना है कि साउथ इंडियन जो अपने स्टेट्स हैं वो कंपैरेटिवली बेटर परफॉर्म कर रहे हैं नॉर्थ इंडियन स्टेट से, क्योंकि एजुकेशन के बारे में बात कर लीजिए या फिर इन्वेस्टमेंट, जो जीडीपी का पर कैपिटा इन्वेस्टमेंट इनका हेल्थ में है वो कंपैरेटिवली आपका काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। फिर जीआई टैग, जीआई टैग भी हमारे कई बार पूछे गए हैं कि किसको दिया गया है और ये क्या होता है। अभी रिसेंटली जैसे मतलब उसमें फरवरी में तो आपके अरुणाचल प्रदेश में तो अपतानी टेक्सटाइल जो है उन्होंने जीआई टैग के लिए आपका किया था। एक अपतानी ट्राइब्स भी हैं, तो लोकेशन वाइज दोनों चीज़ें हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। अपतानी ट्राइब्स आपकी कहाँ पे पाई जाती हैं? अरुणाचल प्रदेश में। देखो जीआई टैग क्या होता है? ज्योग्राफिकल इंडिकेशन, एक पर्टिकुलर ज्योग्राफी को ये डिनोट करता है। नॉट ऑलवेज ये एक फूड प्रोडक्ट होगा, अलग अलग चीजें भी हो सकता है। तो it is a sign used on product, एक स्पेसिफिक ज्योग्राफिकल ओरिजिन और क्वालिटीज और reputation of that particular origin, क्योंकि उस ज्योग्राफी की सारी की सारी जो प्रॉपर्टीज हैं वो उस प्रोडक्ट में देखने को मिलती हैं। इसमें हमारे पास होता है GI, geographical indication of the goods act 1999। Main जो मोटिव है वो ये है to prevent unauthorised use of registered GI by the others, क्योंकि मान लीजिए वो चीज़ वहाँ की फेमस है तो कोई गलत तरीके से उसी का नाम यूज करके आपको वही चीज़ ना बेच दे, ठीक है। तो ये आपको इस टाइप से सिक्योरिटी प्रोवाइड कराती है। एग्जाम्पल के तौर पे देखिए कि Darjeeling tea, it was the first Indian product जिसको जीआई इंडिकेशन दिया गया था। अब मान लो दादरी में प्रोड्यूस करके अगर अपन दार्जिलिंग टी बेचने लग जाए तो ये गलत बात हो गई, ठीक है। नाउ इसको इशू कौन करता है? तो इशू करने के लिए हमारे पास होता है geographical indicator registry under department of DPIIT, ठीक है, DP department of industrial promotion and internal trade. अब हमने ये भी देखा था industry promotion and internal trade आपका किसके अंडर आता है? मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स। तो डायरेक्टली ये भी आपसे सवाल बन सकता है। एंड 10 साल के लिए आपका दिया जाता है। और कुछ एग्जाम्पल्स हैं जिनको आप ध्यान रखेंगे, जैसे कि कश्मीरी सैफरन, हमने सैफरन कल्टीवेशन के कंटेक्स्ट में भी देखा था, जम्मू एंड कश्मीर। मणिपुर का एक ब्लैक राइस है, तो ब्लैक राइस मणिपुर। कालाहंडी, <clears throat> कंधमाल, कंधमाल हल्दी, कंधमाल आपका उड़ीसा में आता है, कंधमाल की बफेलोज भी काफी फेमस है। <coughs> रसगुल्ला, ठीक है, ये उड़ीसा के कंटेक्स्ट में, यहाँ पे एक बार देख लेना वेस्ट बंगाल या उड़ीसा के कंटेक्स्ट में क्या रहेगा। फिर हाँ ये देखो डिंडुगुल लॉक्स, लॉक्स भी हैं, मतलब ये पर्टिकुलर सर्टेन तरीके से बनाए जाते हैं, तो ये हो जाएगा। कंदंगी साड़ीज ये तमिलनाडु की है। स्वालफुम ये मिजोरम का है। चोला चिल्ली, ठीक है, चोला चिल्ली याद रख लो, डिंडुगुल रॉक्स याद रख लो। सारे तो याद नहीं होंगे बट एटलीस्ट आपके लिस्ट में जैसे थर्टी फोर्टी जो फेमसली बार बार इधर उधर न्यूज़ में रहते हैं तो उनको ध्यान रखना है, ठीक है। बाकी इसको आप देख लेंगे वो, ठीक है। रेनू गुड मॉर्निंग। तो ये हमारा है नेक्स्ट न्यूज़ अपनी थी थर्ड नेशनल वाटर अवार्ड। तो ये जल शक्ति मिनिस्ट्री ने अनाउंस करे थे थर्ड अवार्ड 2020 की बेस्ट स्टेट कैटेगरी में उत्तर प्रदेश को अवार्ड दिया गया था। उससे पहले जैसे राजस्थान को भी ये अवार्ड मिला है, तो उत्तर प्रदेश और ये तो देखो इंडिया में वाटर कंजर्वेशन और इस पे काम करने की अपने को सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। अगर अपन इसका बैकग्राउंड देखें, फैक्ट्स ये मेंस के हिसाब से आपको ध्यान में रखने हैं। इंडिया जहाँ पे 18% ऑफ द पॉपुलेशन है, 4% वाटर रिसोर्सेज इंडिया लेके चल रहा है, और लगभग लगभग, अ, लैंड अपन देखते हैं, आई थिंक 1.8% ऑफ द लैंड हमारे पास पूरे वर्ल्ड की है। तो रिसोर्स क्रंच ऑलरेडी इंडिया के पास है, तो हमें उसको वैसे ही, अ, बेहतर तरीके से यूटिलाइज करने की आवश्यकता रहती है। पहले जो वाटर अवार्ड है 2018 में शुरू करे गए थे। उसके अलावा जैसे, अ, कुछ facts, 76 million without access to safe, uh, drinking water India में है, ठीक है। जैसे नीति आयोग के कंटेक्स्ट में आता है 600 मिलियंस नीति आयोग ने बोला था, ठीक है, और 2020 तक भी उन्होंने कुछ बोला था कि भाई, अ, 21 हमारी जो सिटीज़ हैं उनमें वाटर, अ, क्राइसिस जो है वो देखने को मिलेगा, ठीक है। बेसिकली आपको ये फैक्ट्स ध्यान में रखने हैं कि किसके रिपोर्ट से आए हैं और क्या वो कहना चाह रहे हैं, ताकि we can quote them directly into mains examination. ऐसे ही देखिए वाटर रिसोर्सेज इंडिया में अपने पास 12 रिवर्स हैं जो आपकी मेजर रिवर्स की तरह, अ, क्लासिफाई करी जाती है। उनका एक कैचमेंट एरिया काफ़ी ज़्यादा है, अ, 253 मिलियन हेक्टेयर, और 46 हमारे पास मीडियम है। ज़्यादा इतना भी डिटेल में ध्यान नहीं रखना, अप्रॉक्सीमेटली, ठीक है, थोड़ा सा नॉलेज के लिए। इसमें जो हमारा सबसे इंपॉर्टेंट है गंगा ब्रह्मपुत्र मेघना सिस्टम, ये सबसे लार्जेस्ट इंडिया का, 43% जो सारी मेजर रिवर्स हैं उनका गंगा ब्रह्मपुत्र मेघना का ही कैचमेंट एरिया आ जाता है, ठीक है। अब एग्रेरियन कंट्री है, देखो पानी सबसे ज़्यादा अपन यूज़ करते हैं 78% तो आपका एग्रीकल्चर में ही, ठीक है, इरिगेशन के लिए। फिर 6% के आसपास अपन यूज़ करते हैं डोमेस्टिक, उससे कम अपन यूज़ करते हैं इंडस्ट्रियल सेक्टर में। और जो 45% जो टोटल इरिगेशन है और डोमेस्टिक का 80% हम कहाँ से लेके आ रहे हैं, ग्राउंड वाटर से। यही कारण है कि ग्राउंड वाटर डिप्लीशन हमें बार-बार देखने को मिलता है, ठीक है। तो ऐसे जैसे एक रिपोर्ट भी आई थी जब अपन न्यूज़पेपर वगैरह, अ, कर रहे थे, तो रिसेंटली मतलब इस साल कंपैरेटिवली पिछले साल के थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट देखने को मिला है, ठीक है। तो ये मेंस के हिसाब से ज़्यादा रहेगा। नेक्स्ट इज, एक honey processing van, mobile honey processing van के बारे में है। केवीआईसी ने रोल आउट करी है, जाएगी और फार्मर्स को सपोर्ट करेगी, हनी वगैरह बनाने में हेल्प करेगी। देखिए मतलब ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, पॉइंट इज यहाँ पे अब जैसे ये 300, अ, किलोग्राम के आसपास 8 घंटे में प्रोसेस कर सकती है, तो ये हमारा हनी का रहेगा स-, स्वीट क्रांति, स्वीट रिवोल्यूशन। आपको ध्यान ये रखना है कि sweet revolution is a term.
रिलेटेड टू तो हनी, ठीक है। अब हनी मिशन जो प्रोग्राम है हमारा, it was launched by KVIC, ये ध्यान रखेंगे, under ministry of MSME 2017-18। Basically honey को ही प्रमोट करेंगे, बाकी और कुछ नहीं है, ठीक है। अंडर दिस प्रोग्राम जो बेनिफिशियरी उनको बी बॉक्सेस, ठीक है, live bee colonies, tool kit, training वगैरह आपकी प्रोवाइड कराई जाएंगी, ठीक है। एंड ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान रखेंगे कि कई बार अपने आ, सुनते हैं कि अगर धरती से आपकी मक्खियाँ अगर चली जाएं, हनी बीज चले जाएं, तो आपका पॉलिनेशन सबसे ज़्यादा इफेक्ट होगा और 90% फ्लावरिंग जो प्लांट है, 70% एग्रीकल्चर जो क्रॉप्स हैं, उन पे पॉलिनेशन इसी के थ्रू सस्टेन करता है, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट अपना माना जाता है, तो ये चीज़ हो जाएगी। नीलम गुड मॉर्निंग। देखो नेक्स्ट अपना है ministry of skill development entrepreneurship का एक रिव्यू है, हल्का फुल्का, अब पुराना हो गया तो उतना अपना नहीं रहेगा, ठीक है। तो इन्होंने जैसे देखो स्किल में अपने पास है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, तो अंडर इसमें अपने जैसे स्किलिंग पे ये काम कर रहे हैं, अप स्किलिंग पे काम कर रहे हैं, और एक अपने पास रहता है मतलब आरपीएल। आरपीएल आपसे पूछा गया था प्री में, रिकॉग्निशन ऑफ प्रायर लर्निंग, कि मान लो मैंने पहले से कुछ स्किलिंग जो है वो सीख रखी है बट वो फॉर्मली रिकॉग्नाइज नहीं है, तो मैं आरपीएल के थ्रू उसको <coughs> रिकॉग्निशन में डाल सकता हूँ। ऐसे ही training of drivers in handling transportation of liquid medical oxygen, क्योंकि उस टाइम पे कोरोना में हमारा इसका ट्रांसपोर्टेशन काफ़ी हो रहा था, तो उसको भी इन्होंने इसमें इंक्लूड किया था। <coughs> सॉरी, देखो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के बारे में अपन देख लेते हैं। कौशल, कौशल क्या होता है? स्किल, विकास, विकास, ठीक है, ग्रोथ, विकास हमारा है। कौशल विकास योजना एक फ्लैगशिप स्कीम है of ministry of skill development. पहली चीज तो ये याद रखोगे। Second, it is implemented all across the country by National Skill Development Corporation. एक कॉर्पोरेशन बना रखी है, वो इसका इम्प्लीमेंटेशन देखती है। मिनिस्ट्री भी यही है स्किल डेवलपमेंट, और ये ट्रेनिंग असेसमेंट फीस वगैरह दी जाती है कंप्लीटली बाय द गवर्नमेंट जो इसमें ट्रेनिंग करते हैं। और इसी में जो स्टैंडर्ड्स है, आपको ये ध्यान रखना है कि भाई स्किल ट्रेनिंग के जो स्टैंडर्ड्स रहेंगे वो आपका national skill qualification framework NSQF जो है वो लेड करता है, ठीक है। <clears throat> इसमें बहुत सारे आते हैं स्किलिंग और इन सब में कि भाई इंडिया स्किल्स, ये it is the country's biggest skill competition जो इन्होंने बीच में किया था। हर दो साल में ये लोग हेल्प करते थे कि यंग लोग आएंगे नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे टैलेंट अपना दिखाएंगे, दैट्स इट। ऑर्गेनाइज कराने वाले वही है एनएसडीसी स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन। इसमें एक अपनी और स्कीम रहती है, ये ध्यान रखोगे, ठीक है, संकल्प। ये क्योंकि डायरेक्टली सिंगल लाइनर आपसे पूछा जा सकता है। It is a centrally sponsored scheme. Sponsored क्या होता है कि कुछ हिस्सा सेंटर देगा, कुछ हिस्सा आपका स्टेट देगा। तो इसमें लोन भी वर्ल्ड बैंक ने दिया था, 2018 में आपकी शुरू करी गई थी। <clears throat> सिंगल लाइनर क्या ध्यान रखेंगे, it is basically to strengthen short term skill ecosystem to address the issues of skilling in the country. Basically जो आपके एमएसएमईज होती हैं उन्हीं को प्रमोट करने के लिए संकल्प, स्ट्राइव, ठीक है, ये स्किल एक्विजिशन की ही आपकी स्कीम्स हैं, तो इन दोनों को डायरेक्टली ध्यान रखना है। अब ये जो अपनी एनएसडीसी है, नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन, इसके बारे में थोड़ा सा पता होना चाहिए। ये एक not for profit public limited company है, कंपनीज एक्ट में बनाई गई है, एनपीओ, ठीक है, फॉर प्रॉफिट। इसमें देखिए government of India through ministry of skill development 49% share NSDC में आपका रखता है और प्राइवेट सेक्टर के पास 51% आपकी शेयर कैपिटल ये है। गवर्नमेंट इस टाइप की काफ़ी कंपनीज बनाती है जिनमें अपने कुछ शेयर गवर्नमेंट के रहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अपना है ब्रेल मैपिंग को लेके विजुअली चैलेंज्ड जो स्टूडेंट्स होते हैं उनके लिए ये आया था, एक टेक्नोलॉजी पे ये काम कर रहे थे। तो innovative technology has been introduced and design implemented first time in the India by NETMO. तो ये नेटमो क्या है अपनी national atlas thematic mapping organisation, ये department of science and technology का है, इन्होंने ब्रेल मैपिंग पे आपका काम किया है। तो नेटमो जो है थोड़ा सा उसके बारे में देख लो कि इसका जो हेडक्वार्टर है वो आपका कलकत्ता में, तो ब्रेल का हेडक्वार्टर आप ध्यान रखेंगे कलकत्ता में है। शुरू से ही इस टाइप के जो भी एटलस और मैपिंग का काम है वो नेटमो को ही दे रखा है, ठीक है। Since its inception, the sole national agency responsibly uh, of depicting national framework data in form of thematic maps, atlases, ये हमारी रहेगी, ठीक है। <clears throat> हल्का फुल्का, ज़्यादा नहीं, जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा वो बता दिया जाए, कम इंपॉर्टेंट और ज़्यादा इंपॉर्टेंट, बाकी सारे बीच के हैं जिनके आने की संभावना लगभग 50-50 रहेगी, ठीक है। लोक अदालत, this is very very important, ठीक है। लोक अदालत आता है अपना अल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन। अल्टरनेट मतलब जो हमारे Supreme court, high court, district courts हैं, तो उससे अलग अपन ने एक प्रोसेस बना रखा है, क्योंकि इन पे आपका बर्डन जो है वो बढ़ता रहता है। तो इसी में हमारा जैसे नालसा है, <clears throat> NALSA SALSA, national legal service authority, तो they have decided to lay more emphasis on the contribution of national Lok Adalat, ताकि जो पेंडिंग केसेस हैं through ADR alternate dispute resolution आपके सॉल्व हो जाएं। थोड़ा सा पेंडिंग के बारे में देख लेते हैं। जैसे चार लोक अदालत ने लगभग लगभग एक करोड़ सत्ताईस लाख सतासी हजार, ठीक है, इतने केसेस आपके डिस्पोज करें। अब जैसे हमारे यहाँ पे अपन क्या देखते हैं, लगभग फोर करोड़ के आसपास आपके केस टोटल ओवरऑल पेंडिंग रहते हैं, ठीक है। तो जून 2020 में <clears throat> इन्होंने ई लोक अदालत भी आपकी इंट्रोड्यूस करी थी। अब टेक्नोलॉजी का यूज कर करके सारी सर्विसेज को आपका बढ़ाया जा रहा है, ठीक है। Now let us see what is Lok Adalat. देखो लोक, लोगों की अदालत बेसिकली क्या है कि एक आदमी रहेगा जो फेमस सा है, ज्यूरिस्ट बना दिया जाएगा, वो आपकी बातें सुनेगा और अगर मतलब उन्होंने जो भी फिर बाद में डिसीजन लिया तो वो अगर आप मान लेते हैं तो आपके ऊपर बाइंडिंग हो जाए, फिर उसकी अपील नहीं होती। मान लेते हैं तो नहीं मानते तो अलग है, ठीक है। तो Lok Adalat is one of the alternate dispute redressal mechanism. तो ये एक फोरम है जहां पे डिस्प्यूट केसेस जो कोर्ट में पेंडिंग है मान लीजिए, ठीक है, दोनों ही स्टेज में, प्री लिटिगेशन स्टेज में यहाँ पे आपसे लिए जा सकते हैं, इवन आफ्टर लिटिगेशन स्टार्ट होने के बाद भी लिए जा सकते हैं। लोक अदालत को बनाया गया है हमारा लीगल सर्विस अथॉरिटी एक्ट 1987, ये याद रखेंगे, मतलब ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। एक डायरेक्टली अपने से सवाल इस तरीके का बनता है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी, स्टैट्यूटरी बॉडी, ठीक है। एंड जो भी ये अवार्ड या डिसीजन देते हैं, अवार्ड मतलब डिसीजन ही रहता है, तो वो deemed to be a decree of आपका सिविल कोर्ट, मतलब सिविल कोर्ट के बराबर ही माना जाता है। ये फाइनल है, बाइंडिंग है, ये ध्यान रखेंगे, कोई अपील इसके अगेंस्ट नहीं जाती। अगर पार्टी सेटिस्फाइड नहीं है, ठीक है, of the Lok Adalat, there is no provision of appeal, but they are free to initiate litigation by approaching the court of appropriate jurisdiction. मतलब फ्रेश लिटिगेशन आपको करनी पड़ेगी। आप उस, मतलब मैंने डिसीजन दिया, या तो वो डिसीजन मान लो, ठीक है, उस डिसीजन के अगेंस्ट नहीं जा सकते आप, आपके पास अभी भी कोर्ट में जाने का तो अधिकार रहेगा, ठीक है, बट आपको एक आइडिया लग जाता है कि अगर लोक अदालत में आपका ये डिसीजन आया है तो कोर्ट में भी लगभग वही डिसीजन आएगा, तो आप उसी हिसाब से डिसीजन ले। यहाँ पे कोई फीस वगैरह आपसे नहीं ली जाती, ये चीज़ ध्यान रखेंगे।
ठीक है, रवि गुड मॉर्निंग। देखो अगला अपना इसमें थोड़ा सा नालसा के बारे में देख लेते हैं। जैसे अपन ने ऊपर देखा लीगल सर्विस अथॉरिटी एक्ट 1987 में यह आपका कॉन्स्टिट्यूट किया गया था। बेसिकली जो हमारा यहाँ पे मुद्दा था वो था free legal services to the weaker section. अच्छा मुझे ये बताइए कि संविधान का कौन सा आर्टिकल है जो फ्री लीगल एड के बारे में आपसे बात करता है, जो कि हमारे डीपीएसपी में आता है, directive principle of state policy. नहीं पता है तो just type no so that I know कि you are listening also. विकास ठीक है, 39A वेरी गुड। ठीक है, तो ऐसे ही अब 39A में यही है कि free legal aid to the weaker section. Ravi Ravi very good. तो इसी में ही अब जैसे नेशनल लेवल पे अपन ने नालसा बना रखी, वैसे ही अपने पास स्टेट लेवल पे क्या है, सालसा। ठीक है, स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटी, तो वो स्टेट लेवल पे आपका देखती है। इसको हेड करता है हमारे वहाँ के chief justice of the particular high court. Her district में भी इन्होंने कहा था कि डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी भी अपन बनाएँगे, ठीक है, डालसा। तो ये सारे के सारे अपने ऐसे हो जाते हैं। देखिए नेक्स्ट है value addition of the spice crops. तो जो स्पाइसेस क्रॉप्स हैं उनमें मतलब वैल्यू एडिशन करके ताकि अपन उनको ज़्यादा पैसों में बेच सकें, ठीक है। तो इसमें ये कम्युनिटी बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन है अरुणाचल प्रदेश, उनमें इन्होंने ऑर्गेनाइज कराया था। बेसिकली प्रोडक्ट्स जो हैं उनको ब्रांड किया जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है कि अरुणाचल में नामदाफा, आपकी नामदाफा नेशनल पार्क भी है, ठीक है। तो उसमें तो यहाँ के एक गोडेस है नामदाफा गोडेस, उनके नाम पे इसको आपका ब्रांड किया गया था, ठीक है। तो लोग रिलेट कर पाते हैं और ले पाते हैं। इसमें जैसे ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है कि north east region community resource management project है जिसके अंडर ये चल रहा है। It is a livelihood and rural development project aiming to transform lives of north east India के जो पुअर और मार्जिनलाइज्ड ट्राइबल फैमिलीज हैं उनके लिए, ठीक है। ये एक ज्वाइंट इनिशिएटिव है नॉर्थ ईस्ट काउंसिल का, ministry and department of north east region and government of India, international fund for agriculture development. आपको ये ध्यान रखना है कि नॉर्थ ईस्ट काउंसिल जो हमारी है वो आपकी नॉर्थ ईस्ट काउंसिल एक्ट से बनाई गई है। देखो इंडिया में जैसे रीजनल काउंसिल्स हैं अलग अलग, तो अपने पास पाँच रीजनल काउंसिल हैं जो आपके स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट में हमारी बनाई गई थी, east west north south and central, plus six हमारी नॉर्थ ईस्ट। नॉर्थ ईस्ट सेपरेटली आपकी बनाई गई थी।
ठीक है। UGC launches training of the master trainer, ये चलता ही रहता है, ठीक है। Uh, जो ट्रेनर्स हैं अपने टीचर्स हैं उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग का एक छोटा सा प्रोग्राम है, ठीक है। नेक्स्ट इज उन्नत भारत अभियान, uh, ये ध्यान रखेंगे। इट इज बेसिकली, अब इसको सिंगल लाइनर आपको ध्यान रखना है कि व्हाट इज उन्नत भारत अभियान। ये फ्लैगशिप प्रोग्राम है एमएचआरडी का, ministry of human and resource development. पहली चीज तो ये, अब ये फोकस कर रहा है rural development by leveraging knowledge institution. So it will ensure effective participation in holistic development of rural cluster. जैसे कि जो हमारी इको फ्रेंडली टेक्नोलॉजीज हैं, रूरल पे फोकस करना है, ठीक है। लोकल जो रिसोर्सेज हैं उन्हीं के थ्रू आपको डेवलपमेंट करनी है, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन करना है, तो ये इस पे काम आपको ध्यान रखना है रूरल, ठीक है, rural development and sustainable development पे ये फोकस कर रहे हैं। जो लोकल नॉलेज और जो लोकल रिसोर्सेज हैं विद एग्जिस्टिंग टेक्नोलॉजी, कैसे हम उनको बेहतर बना सकते हैं, ठीक है। ऑल्सो इसमें इन्होंने एक चीज़ थी कि भाई जो हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं आपके, उनको रीओरिएंट करना द एकेडमिक करिकुलम, ताकि वो इसको भी इनकॉर्पोरेट आपका कर सके, ठीक है। जैसे IIT Delhi has been designated as national coordinating centre of UBA. अब ये ध्यान नहीं रखना, जैसे ये कोऑर्डिनेटिंग सेंटर हो गया तो नीचे पार्टिसिपेटिंग इंस्टीट्यूट्स हैं, ये पंचायत्स हैं, डिस्ट्रिक्ट पंचायत एडमिनिस्ट्रेशन, वो देखेंगे। उन्नत भारत अभियान, two three points, MHRD, rural development, local knowledge, local resources, that's it, ठीक है। ये सारे इंपॉर्टेंट है, this is very very important. देखिए यहाँ पे एक न्यूज आई थी उस टाइम पे, ministry of housing and urban affair ने आपके विनर्स अनाउंस करे थे ऑनलाइन इवेंट में, winners of 11 winning cities for the street of people challenge. तो स्ट्रीट फॉर पीपल चैलेंज क्या था? इंडिया में ज़्यादातर अपने पास प्रॉब्लम ये आती है कि स्ट्रीट्स में चलने के लिए उतनी जगह नहीं होती, स्पेशली पेमेंट और वो सब के कंटेक्स्ट में, तो उनको बनाने के लिए, ठीक है, कि भाई हमारे जो रोड्स हैं वो कार सेंट्रिक से पीपल सेंट्रिक बने, इसको एज एन एग्जाम्पल ही कोट कर सकते हैं, ठीक है। तो इन्होंने प्रायोरिटाइज किया है पेडेस्टेरियंस को, 38 सिटीज में पायलट प्रोजेक्ट ये आपका रहा था, सिंपली दैट्स इट। फिर एक ये है आपका नेबरहुड चैलेंज, ठीक है, 1 स्टार, कि यहाँ पे it is a 3 year phased initiative aimed at shaping early childhood friendly neighbourhood in Indian cities. कि भाई uh, क्योंकि अर्ली में जैसे आपका physical and psychological health of infant, toddler and their care givers, इस पे अपन फोकस करना चाहते हैं।
बच्चों के लिए सेफ एनवायरनमेंट अपना रहे सिटीज़ में और उनको डेवलपमेंट का मौका मिले, उस पर ये फोकस कराना चाहता है। जैसे स्लम्स हैं उनमें पब्लिक स्पेसेस क्रिएट करना, प्ले एरियाज आपके क्रिएट करना, and these kind of things. Neighbourhood challenge मतलब बच्चों के लिए नेबरहुड अच्छा अपने को बनाना है। Then there is a news about MOU between NCGG and, ठीक है, तो ये national centre for good governance है एंड हमारा national institute for rural development panchayat, they have signed a memorandum of understanding, ठीक है। तो अब इसमें थोड़ा सा अपने को ये पता होना चाहिए कि ये है क्या। National centre for good governance ये एक ऑटोनोमस इंस्टीट्यूट है अंडर डारपीजी। डारपीजी क्या है? Department of administrative reforms and public grievances. तो उसके अंदर हमारा गुड गवर्नेंस का, ये नई दिल्ली में है, इसका ब्रांच ऑफिस आपका मसूरी में भी पाया जाता है, ठीक है। Good governance related to location ध्यान रखेंगे। ऐसे ही जो हमारा national institute of rural development and Panchayati Raj, ये भी आपका ऑटोनोमस है under ministry of rural development. Basically काम वही रहेंगे, रूरल डेवलपमेंट विद आपके जो पंचायती राज हैं, एनजीओ हैं, इनके साथ मिलके ट्रेनिंग, रिसर्च, कंसल्टेंसी और उस पर अपना काम करना, ठीक है। फिर जनवरी में लास्ट ईयर जैसे एनडीआरएफ का डे मनाया गया था, तो एनडीआरएफ अपने को पता होना चाहिए, national disaster response force, world की first and only disaster dedicated जो फोर्स है वो अपनी यही है। हम, हमने डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट जो है वो पास किया था 2005 में, ये चीज़ ध्यान रखेंगे। उसमें अपन ने ये बनाई थी NDMA, national disaster management authority, this is important, ठीक है। ऐसे ही स्टेट लेवल पे हमारे पास है स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी। अब इनको हेड कौन करता है वो अपने को ध्यान में रखना है। देखो अथॉरिटी जो है उसको हेड करेगा प्राइम मिनिस्टर, ठीक है, और एसडीएमए को हेड करेगा आपका चीफ मिनिस्टर। जबकि नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट एक कमेटी भी है, कमेटी को हेड करता है आपका सेक्रेटरी, कैबिनेट सेक्रेटरी, यहाँ पे भी अपना स्टेट में स्टेट लेवल का सेक्रेटरी, ठीक है, तो वो हेड करते हैं parallel to PM and CM. ऐसे ही डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो आपकी अथॉरिटी होती है उसको हेड करता है आपका डीएम, ये चीज ध्यान रखेंगे, ठीक है। शुरू में हमने आठ बटालियंस इसमें बनाई थी एनडीआरएफ में, अभी बारह के आसपास अपनी बटालियंस हैं। <clears throat> हर बटालियन में लगभग ग्यारह सौ के आसपास अपने ऑफिसर्स हैं, ठीक है। नेक्स्ट न्यूज हमारी है रिगार्डिंग नेशनल कमीशन फॉर सफाई कर्मचारीज। So this is very important, इसके बारे में अपने को पता होना चाहिए कि नेशनल कमीशन किसके रिगार्डिंग, जैसे national commission for schedule caste, national commission for schedule tribe, तो ये है आपका सफाई कर्मचारी से रिलेटेड। ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, आ, बीच में इसकी वो लूज हो गई थी बट दोबारा से इसको स्टैट्यूटरी का स्टेटस आपका दे दिया गया था। <clears throat> तो यूनियन कैबिनेट ने इसका एक्सटेंशन किया था अप्रूव कि भाई इसको और रखेंगे। Basically they are concern with जो हमारे सफाई कर्मचारी हैं उनके लिए। देखिए इंडिया में मैनुअल स्कैवेंजर्स लगभग आइडेंटिफाई करे थे सिक्सटी थाउजेंड के आसपास, काफ़ी कम नंबर है, उससे ज़्यादा ही आपके रहते हैं। तो अब उनको, क्योंकि आपके जो मैनुअल स्कैवेंजिंग एक्ट है उसमें इनको प्रोहिबिट कर दिया गया, ठीक है। अब अगर सरकार भी एम्प्लॉय करेगी तो वो इसके अगेंस्ट आता है, तो इसीलिए इसको अपने को आ, मतलब रिहेबिलिटेट करने की आवश्यकता है। जो आपका नेशनल कमीशन सफाई कर्मचारी है 1993 में, नेशनल कमीशन सफाई कर्मचारी एक्ट में बनाया गया था 1993 में ही, यानी स्टैट्यूटरी बॉडी आपकी, काम सारे इन्हीं के रिगार्डिंग देखेगी, सिंपल, ठीक है। तो इनका यही काम था कि जो एक्ट में सारा का सारा दिया गया है, जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट इनको एडवाइस करना, कोई भी कंप्लेंट मिली है <coughs> उसको सुनना देखना, ठीक है, मैनुअल स्कैवेंजिंग को इरेडिकेट करना, ऑल्सो रिहेबिलिटेट करना, तो ये सारे के सारे आपके हो जाएंगे। अब ये जो हमारा एक्ट है तो ये है आपका prohibition of employment as manual scavenger and their rehabilitation act, ध्यान रखेंगे 2013 ये प्रोहिबिट करता है हर फॉर्म में, ठीक है, construction and maintenance of insanitary latrines, ठीक है, क्योंकि उसमें क्या है कि फिर वो उठा के लेके जाना पड़ता है मैनुअल स्कैवेंजर्स को, ठीक है। ऐसे ही जैसे इंडियन रेलवेज, थोड़े टाइम पहले अगर आप देखोगे तो इंडियन रेलवेज की पटरियों पे, ठीक है, काफ़ी ऐसे वेस्ट जो है वो आपका पड़ा रहता था, बट now बायो <coughs> टॉयलेट्स आने के बाद काफ़ी चीज़ें सुधर गई हैं, अब वो मैंडेटरी भी बना दिया गया है, तो अब उतना नहीं मिलता, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अगर कोई ऐसे पकड़ा जाता है तो उसको पाँच साल का इम्प्रिजनमेंट या फिर पाँच लाख का फाइन तक दिया जा सकता है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। फिर एक हमारा ये न्यूज़ में था apex cluster community resources development society, ये बेसिकली अकॉर्ड्स, ये इसकी शॉर्ट फॉर्म हो जाएगी। ये it is enabling environment for sustainable socio economical development of rural community, इनको माइक्रो क्रेडिट और स्किल देके, ठीक है। अकॉर्ड्स सिंगल लाइनर ध्यान रखोगे कि accords which was in news is related to again skill development, credit and rural, ठीक है। देखिए थोड़ा सा देखते हैं, अकॉर्ड्स नॉट फॉर प्रॉफिट है, 2006 में आपकी बनी थी, founded by North Eastern Region Community Resource Management. और ज़्यादा देखने की आवश्यकता है नहीं। हाँ, इसी में जैसे क्योंकि नॉर्थ ईस्ट काउंसिल के साथ था, तो ये ये अपना इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखना है कि ये किसमें बना है आपका नॉर्थ ईस्ट काउंसिल एक्ट कब आया था, 1971, यानी स्टैट्यूटरी बॉडी है। ये आपका एपेक्स लेवल एडवाइजरी बोर्ड हो जाएगा for securing balanced and coordinated development. देखो ये कॉमन सी चीजें रहेंगी, हर एक उसमें आ जाएँगी, ठीक है, इनमें ज्यादा नहीं। पॉइंट इज यहाँ पे देखो सेवन जो आपके सिस्टर स्टेट्स बोले जाते हैं वो प्लस सिक्किम को भी इसका मेंबर है, यानी टोटल आठ स्टेट नॉर्थ ईस्ट के हमारे इसमें आते हैं। अब इस काउंसिल में कौन कौन रहते हैं, इसमें आपके गवर्नर, चीफ मिनिस्टर, तीन मेंबर जो प्रेसिडेंट नॉमिनेट करेगा वो। अब ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, यूनियन होम मिनिस्टर इसके एक्स ऑफिशियो चेयरमैन आपके माने जाते हैं, ठीक है। और बाकी जो अपने रहते हैं, अब एक सवाल आप लोगों के लिए है, जैसे मान लीजिए ईस्टर्न काउंसिल है हमारी, zonal council, eastern zonal council, उसके वाइस चेयरमैन कौन रहेंगे? देखो चेयरमैन सबके सेम है, यूनियन होम मिनिस्टर, ठीक है, जोनल काउंसिल्स के सबके मिला के यूनियन होम मिनिस्टर। अब वाइस चेयरमैन मुझे बता दो। सोशल इश्यूज अपने हो गए हैं, नेक्स्ट हम आते हैं आईआर। यस, चीफ मिनिस्टर जो उन स्टेट्स के हैं, मान लो ईस्टर्न में जो जो स्टेट रहेंगे उनके चीफ मिनिस्टर अपने सर्कुलेट करते हैं, तो ये चीज़ ध्यान रखेंगे, ठीक है। देखिए एक न्यूज़ में था counter terrorism committee of UNSC, United State United Nation Security Council, तो उसमें जैसे इंडिया will chair जो काउंटर टेररिज्म कमेटी है इन जनवरी 2022 आफ्टर टेन ईयर। इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। जो काउंटर टेररिज्म कमेटी है ये एस्टेब्लिश करी थी by the Security Council resolution 1373 after 9/11 attack on USA, 28 सितंबर 2001 को 9/11 का जो अटैक हुआ था उसके बाद, ठीक है। Basically it works to implement several measures and enhancing legal institutional ability to counter terrorist activities at home and around the world. ठीक है, टेररिस्ट एक्टिविटीज को रोकने के लिए तो इन्होंने जैसे अगर कोई टेररिज्म को फंड कर रहा है तो उसको क्रिमिनलाइज किया, उनके फंड जो हैं उनको फ्रीज कर दिया जाता है ताकि उनको सपोर्ट ना करें। ठीक है, denying all type of financial support to the terrorist groups. ये तो एक सिंपल सा है। नाउ मेन पॉइंट इज कि हमें ध्यान रखना है यूएनएससी क्या है। देखो यूएनएससी है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, जो हमारा यूएन है उसके छह ऑर्गन्स माने जाते हैं, उसमें से एक यूएनएससी है। पॉइंट इज यूएनएससी ही एक ऐसा ऑर्गन है जिसने अगर कोई डिसीजन लिया है तो वो सारे के सारे जो मेंबर्स हैं उस पर बाइंडिंग रहता है। इसके 15 मेंबर्स हम मानते हैं, जिसमें से पांच हमारे परमानेंट मेंबर माने जाते हैं, पी फाइव प्लस टेन, जो दस हैं वो रोटेट करे जाते हैं हर दो साल में। ठीक है, तो ये ध्यान रखेंगे। ऑल्सो ये जो पांच परमानेंट मेंबर होते हैं इनको वीटो पावर होती है कि कोई भी <clears throat> डिसीजन या रेजोल्यूशन इन्होंने पास किया है तो इनमें से कोई भी एक अगर उसको वीटो कर देता है तो फिर वो रुक जाएगा। ये कौन है पांच मेंबर्स, ये ध्यान रखने हैं। चाइना, एशिया में से अपने पास चाइना है, चाइना के ऊपर आपका रशिया है, ये हो गए। ठीक है, यूनाइटेड स्टेट्स, यूनाइटेड किंगडम, ये दो कंट्री हो गई हैं, और एक है आपका फ्रांस। तो ये पी फाइव आपके माने जाते हैं। ठीक है, <clears throat> अभी इनके रिफॉर्म्स की बातें हमारे पास चल रही है कि भाई अब ये उतना रिप्रेजेंटेशन दे नहीं रहे हैं तो इनको अपने को चेंज करना चाहिए। बाकी जो दस मेंबर्स हैं उनको दो साल के लिए नॉन कंसेक्यूटिव टर्म्स के लिए, मतलब एक ही बार चुने जाएंगे, बाद में दोबारा से चुने जा सकते हैं, इस तरीके से ये अपना चलते हैं। इनको वीटो पावर आपकी नहीं होती, ये जो ध्यान में। इनकी जो प्रेसिडेंसी है आपकी मंथली बेसिस पे रोटेट होती रहती इन्हीं पंद्रह मेंबर्स में। अब क्रिटिसिज्म क्या चल रहा है सिक्योरिटी काउंसिल को लेके, मेंस के हिसाब से ध्यान में रखना है। पहला, अभी का जो करंट सिनेरियो है, ये जब बनी थी उस टाइम के लिए ठीक है, बट आज के टाइम पे ये इसको रिप्रेजेंट नहीं कर रही। ठीक है, एंड जैसे जो रीजनल पावर्स अब जो ग्रो कर रही हैं, Brazil, Germany, India, Japan, whatever, Nigeria, South Africa, तो इनको भी अब पार्टिसिपेशन मिलना चाहिए, तो इसके बारे में अपन बात करते हैं। और जो वीटो पावर पी फाइव को दे रखी है उसकी नीड है नहीं। ठीक है, तो इसमें जैसे हम देखते हैं कि चाइना बार बार जैसे किसी को टेररिज्म, टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन घोषित करना है, इंडिया ने कोई रेजोल्यूशन दिया पाकिस्तान के रिगार्डिंग, तो उसको बैन कर दिया जाता है। ठीक है, वैसे तो ये गलत सिस्टम हो जाता है, ये चीज़ ध्यान रखेंगे। ठीक है, हाँ संजय राम राम। देखो अगला हमारा है आपका न्यूज़ था अरुणाचल प्रदेश के कंटेक्स्ट में, ये हमारे आईआर और इंटरनल सिक्योरिटी, क्योंकि अरुणाचल चाइना को लेके भी काफ़ी न्यूज़ में रहता है। तो civil ministry of civil China's sorry ministry of civil affair, तो उसने एक standardise name for 15 places of Arunachal Pradesh issue करे थे, ऐसा बार बार देखने को मिलता है। ठीक है, अरुणाचल के बारे में अपने को थोड़ा सा देखना है कि अरुणाचल जो आपका है लार्जेस्ट है, जो सेवन सिस्टर स्टेट अपने नॉर्थ ईस्ट के आते हैं, कैपिटल ईटानगर। ठीक है, स्टेट एनिमल है मिथुन, जिसको गायल के नाम से भी जाना जाता है, और स्टेट बर्ड है आपका हॉर्नबिल। ठीक है, इनके डायग्राम्स थोड़े से निकाल के देख लेंगे। फिर हमारा जम्मू एंड कश्मीर, तो पैंगोंग शो लेक भी आपकी बार बार न्यूज़ में रहती है, क्योंकि वहाँ पे इंडिया और चाइनीज जो सोल्जर्स हैं, क्योंकि वो बॉर्डर एरिया है, डिस्प्यूटेड है, तो कुछ ना कुछ चलता रहता है। जैसे चाइना ब्रिज वगैरह कंस्ट्रक्ट कर रही थी in the eastern Ladakh connecting the north and the south bank of Pangong Tso. तो इसमें जो चाइना के पीपल लिबरेशन आर्मीज हैं वो लोग वहाँ पे आए हुए थे, ट्रूप्स वगैरह मूव कर गए थे, इसीलिए। ठीक है, बार बार न्यूज़ में आता ही रहता है। हमें ध्यान रखना है कि what is Pangong Tso lake. देखिए, इट इज एन लैंडलॉक्ड आपकी एक लेक है, पार्टली इंडिया में है लद्दाख में, पार्टली ये आपकी तिब्बत में है। ठीक है, कॉनकेव सी है, ये इसकी यूनिक सी चीज है। ठीक है, जैसे ये अपने को दिख रही है, ये ऐसे, ठीक है, ऐसे ऐसे, तो यहाँ पे ये कॉनकेव सी स्ट्रक्चर में रहती है, ये चीज़ ध्यान रखेंगे। एंड लद्दाखी में इसका मीनिंग ही, पैंगोंग का मीनिंग ही कॉन्केविटी होता है, शो मतलब होता है लेक, तो पैंगोंग शो, ठीक है, कॉनकेव सी लेक। अब ऑल्सो कि भाई हम ज्योग्राफी के हिसाब से देखो, आ, ये लगभग आपके 4270 मीटर के ऊपर है, 135 किलोमीटर लॉन्ग है, लंबी ज़्यादा है, नैरो कम है, 6 किलोमीटर वाइडेस्ट है। ठीक है, बूमरैंग जो खेलते हैं फेंकते हैं वैसा इसका आपका शेप है। आपको ध्यान में रखना है कि कौन सी माउंटेन रेंजेस में ये आपकी पड़ती है, तो काराकोरम माउंटेन रेंजेस, जैसे अपन ने यहाँ पे याद किया था K L Z P D, K L P D और बीच में जेड, तो ऊपर की तरफ साउथ की तरफ आपकी जो रेंजेस हैं वो हमारी जानी जाती हैं काराकोरम के नाम से। सेकंड में अपनी आती है लद्दाख, ठीक है, फिर आती है जंस्कार, फिर पीर पंजाल और फिर डी इज धुआंधार रेंजेस। तो ये पांचों के पांचों आपको ध्यान में रखने हैं, इनकी क्रोनोलॉजी लोकेशन वाइज, क्योंकि सवाल ऐसे आते हैं east to west, north to south, location हमारी क्या रहेगी। अब इस पे जो कंट्रोल है लेक के ऊपर, नियरली टू थर्ड को आपका चाइना कंट्रोल कर रहा है, सिर्फ 45 किलोमीटर ही आपका इंडिया के अंदर ये आता है। तो यहाँ पे अपना चलता ही रहता है। देखो एक दो और एरियाज जो है यहाँ पे, चुसूल, रिजांगला, ये भी इसी के आसपास आते हैं। रिजांगला का एक बहुत ही फेमस बैटल था, रिजांगला बैटल। <clears throat> अच्छा, किसके कंटेक्स्ट में है वो रिजांगला बैटल, हरियाणा के किस डिस्ट्रिक्ट के कंटेक्स्ट में इस बैटल को याद किया जाता है वो बताइए। अब हरियाणा HCS के ही हैं तो ध्यान रखना, क्योंकि एक पर्टिकुलर रेजिमेंट हम उसमें देखते हैं तो उनके जो लोग थे वो ज़्यादातर हरियाणा के डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते थे। Yes Sanjay very good, Rewari district, ठीक है, तो वो इसमें आता ही अपना, ये ध्यान रखेंगे। देखो करंट स्टेटस ये तो पुराना हो गया, यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है, जैसे यहाँ पे फिंगर्स बनाई जाती है, ये छोटे छोटे जो आउट्स निकल रहे हैं इनको फिंगर्स बोला जाता है। फिंगर वन टू थ्री फोर, चार तक इंडिया के पास है, पाँच छः सात आठ, ठीक है, वो पता नहीं है। तो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है ये, यहाँ से अक्साई चिन जो चाइना के द्वारा कंट्रोल है तो एक्चुअल कंट्रोल के अंदर ही आती है, बट फोर और एट में इनका चलता रहता है, फाइव सिक्स सेवन एट में चाइना भी चलता रहता है, ये चीज़ ध्यान रखनी है, ठीक है। फिर ऐसे ही देखो प्रोटेस्ट इन कजाकिस्तान, अब हमें ये नहीं कि भाई कजाकिस्तान में क्या चल, अब कजाकिस्तान न्यूज़ में है तो उसके आसपास, जैसे अफगानिस्तान न्यूज़ में था तो आपसे पूछ लिया गया था, तो ये ध्यान रखें। अब यहाँ पे बेसिकली देखो कजाकिस्तान के एक टाउन है जैनाओजैन, ठीक है, उसमें आपके ये चल रहे थे प्रोटेस्ट क्योंकि वहाँ पे एनर्जी प्राइसेस, हाइड्रोकार्बन जो गैस प्राइसेस हैं उनको काफ़ी कर दिया गया था। Basically corruption, socio economical inequality को लेके ये लोग आपका प्रोटेस्ट कर रहे थे, ठीक है। और इसमें इतना नहीं है। देखो यहाँ पे एक आ, जो इनके कजाक के प्रेसिडेंट थे, he has called on collective security treaty organisation कि भाई हमें हेल्प करो, प्रोटेस्ट जो चल रही है। अब ये जो कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन है सी एस टी ओ, ये एक रशिया डोमिनेटेड सिक्योरिटी अलायंस है, इसमें फिफ्टी परसेंट रशिया ही आपका वो करता है। दो हज़ार दो में देखो ये सारे के सारे उधर की ही कंट्रीज हैं, तो इसमें जैसे रशिया है, तजाकिस्तान, किर्गिस्तान, अर्मेनिया, बेलारूस, कजाकिस्तान, इन्होंने पार्टिसिपेट किया था। दो हज़ार बारह में उज्बेकिस्तान यहाँ से निकल गया था। इसमें एक मैप नहीं है, मैप होता तो और ज़्यादा बढ़िया हो जाता। तो एक जैसे सेंट्रल एशिया है उसका मैप ध्यान रखेंगे, ठीक है। सवाल जनरली क्या पूछा जाता है कि वहाँ की जो आसपास की जो लेक्स हैं, ठीक है, उनके और उनके चारों तरफ के जो कंट्रीज हैं उनको ध्यान रखना है। जैसे अफगानिस्तान बॉर्डरिंग कंट्रीज आपसे पूछ ली गई थी, हमें <clears throat> चाइना से, रशिया से कौन कौन सी सेंट्रल एशियन कंट्रीज बॉर्डर करती हैं वो आपको ध्यान रखना है, ठीक है। फिर एक ये power grid and Africa 50 in joint development agreement ये गए थे, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको अपन नहीं देखेंगे। हाँ, इसमें मतलब एक टर्म आ रही है अफ्रीका 50, तो थोड़ा सा अफ्रीका 50 के बारे में देख लेते हैं, 2 स्टार तक अपन कह सकते हैं क्योंकि थोड़ी सी यूनिक टर्म है तो मे भी अपने से पूछ लिया जाता है। देखो, so as a part of 2012 में एक डिक्लेरेशन किया गया था on the programme for infrastructure development in Africa, PIDA, P I A D है, ठीक है। बेसिकली उस पर ये फोकस करना चाहते थे। तो African heads of the states, तो innovative solution to accelerate the delivery of infrastructure, तो इन्होंने 50 स्टेट्स के हिसाब से ये बनाया था। सो इन कि भाई यहाँ पे हमें एक डेवलपमेंटल बैंक की जरूरत है, तो इन्होंने बनाया Africa 50 project development and project finance के लिए। तो बेसिकली ये आपको फंड देगा, फंडिंग गैप जो है कि भाई इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए जो पैसा चाहिए वो यहाँ से आएगा। इसमें अफ्रीका 50 में करंटली मतलब 31 स्टेक होल्डर्स हैं, जिसमें 28 अफ्रीकन कंट्रीज हैं, जैसे कि African development bank, central bank and bank of Al Maghrib and all this things. तो इसने जो इंडिया की जो हमारी पावर ग्रिड है उसके साथ किया था। तो ये एक शेड्यूल ए <clears throat> महारत्ना कंपनीज है 1989 कंपनीज एक्ट में। आजकल ऐसे सवाल नहीं पूछे जाते, सिंपली बस फिर भी ध्यान रख लो, ठीक है, हल्का फुल्का सा ज़्यादा। बस ये है कि Africa 50 for financing infrastructure project, ये सिंगल लाइनर बस इतना ही, ठीक है, क्योंकि आपसे सवाल अगर पूछा गया तो ऐसे कि भाई ये टेररिज्म के लिए है, ठीक है, सिक्योरिटी ग्रोथ के लिए है, एग्रीकल्चर के लिए है अफ्रीका में, या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग के लिए है, तो इस हिसाब से देखो India and Central Asia summit ये चलती रहती है, ठीक है। तो अब सेंट्रल एशिया के बारे में अपने को पता होना चाहिए। सेंट्रल एशिया में हमारी, अच्छा ये आ ही गया अब, तो देखिए कौन कौन सी कंट्रीज हैं, हाँ, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ठीक है, तजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान एंड तो टी यू के कर लो, ठीक है, टी यू के और टी टू के टू, ठीक है, या के यू टी कर लो, कैसे ही कर लीजिए। तो ये सारे के सारे अपने को ध्यान में रखने। जैसे आ, ये चाइना है, इधर है हमारा ये तजाकिस्तान, दिख नहीं रहा होगा, थोड़ा ध्यान रखना है, ठीक है। <clears throat> ये है किर्गिस्तान, किर्ग और तजा, ताजी, ताजी किर्गिस्तान, कजाकिस्तान, कजाकिस्तान ऊपर है, तुर्कमेनिस्तान एंड उज्बेकिस्तान, यू और के, यूके, एक तो ये ध्यान रखना है, ये है अरल सी, ठीक है, अरल सी बार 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 पूछा जाता है। यू और के, इस ये दो ही कंट्रीज के बीच में आता है, यूके के बीच में, यू नीचे है, के ऊपर है, और ये, और के इज कजा, कजा याद रखेंगे, कजा ऊपर है, ठीक है, नीचे वाले में अपने पास क्या आ जाएगा, किर्ग, तो ये ध्यान रखना है, ठीक है।
और ये है टर्की, तुर्कमेनिस्तान और ताजी। ताजी बिल्कुल पास में है हमने, ताजी ताजी हवा बह रही है बिल्कुल पास में, तो ऐसे ध्यान रखेंगे। वो अफगानिस्तान से टच करता हुआ, ठीक है। तो ये लोकेशन हो जाएगी सेंट्रल एशियन कंट्रीज की। नेक्स्ट हमारे इंटरनल सिक्योरिटी के कुछ न्यूज़ हैं वो देख लेते हैं। जैसे उस टाइम पे vice president visits INS Vikrant, तो एम वेंकैया नायडू थे, वो आईएनएस विक्रांत कोची में विजिट करने के लिए आपका गए थे। जैसे आईएनएस विक्रांत के बारे में इसमें फोटो में दे रखा है, 59 मीटर हाइट है, 14 डेक्स हैं, 262 किलोमीटर सॉरी मीटर इसकी लेंथ है। तो आईएनएस विक्रांत एक बेसिकली फोर्टी थाउजेंड टन आपका एयरक्राफ्ट कैरियर है। आपको एयरक्राफ्ट कैरियर बस ध्यान में रखना है। तो Vikrant is aircraft carrier, largest and most complex warship built in India, indigenous की कैटेगरी में अपना आ जाता है। तो ये चीज अपने को ध्यान में रखनी है। <clears throat> इसमें जैसे मिग 29 के फाइटर जेट्स, कामोव 31 हेलीकॉप्टर्स, तो इनको ये आराम से हैंडल कर लेता है, ठीक है। एम एच सिक्सटी आर हल्का फुल्का, बस पॉइंट इज एयरक्राफ्ट कैरियर, ये ध्यान रखेंगे। 262 मीटर, 62 मीटर वाइड, 59 मीटर हाइट, ये हमारा बनाया गया था कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड में, और 2009 में इसका कंस्ट्रक्शन जो है वो शुरू हुआ था, कोचीन में शुरू हुआ था, बस इतना ध्यान रखो, ठीक है। तो करंटली अपना जैसे INS Vikramaditya, it is currently India Navy's only aircraft carrier जो कि 2013 में कमीशन किया गया था, starting out of Soviet Russian admiral Gorshkov, इनके थ्रू। हमारे पास दो अर्लियर कैरियर थे, आईएनएस विक्रांत, आईएनएस विराट, ठीक है। दे, आ, इस ये किससे बिल्टअप किए गए थे? एचएमएस हरक्यूलिस और एचएमएस हर्मिस से नेवी ने इनको बिल्डअप किया था, ठीक है। इसके अभी एट प्रेजेंट अपना कौन सा है विकास? एक को डीकमीशन भी किया गया था ना। देखिए नेक्स्ट अपना आ रहा है light combat aircraft M K one A, तो हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड, तो इन्होंने जो अपना है expects to deliver all L C A Tejas light combat, बहुत ही कम आपका मतलब लाइट वेट जो हमारा तेजस है इन द फाइनल, तो ऑपरेशन क्लियरेंस इसको मिल गई है। 2022 तक इन्होंने कहा था कि अपन डिलीवर कर देंगे।
आपको बस इतना ध्यान रखना है, M K one A which was in news is our light combat aircraft. Vikrant and Vikramaditya, Vikrant अभी चल रहा है, ठीक है, तो दोनों ही अभी चल रहे हैं। विराट गोड्डी कोश, ठीक, okay Sanjay, thank you. Virat चला गया है, विराट कोहली रिटायरमेंट ले ली और बाकी दो बचे हुए हैं। देखो L C A M K two ये भी अपना एयरक्राफ्ट हो जाएगा, बस single liner M K one A M K two, these are aircraft, light combat aircraft. फिर 15 जनवरी को हमारा आर्मी डे मनाया जाता है, सिंगल सिंगल आप ये याद रखेंगे। And it was the day क्यों मनाया जाता है, अ, यहाँ पे general K M Cariappa took over the command of the Indian Army from General F R R Bucher, ठीक है, जो last British commander in chief थे 1949। तो के एम करियप्पा हमारे पहले आर्मी चीफ थे, पहली चीज, और 15 जनवरी को इन्होंने ली थी, तो उसी के कंटेक्स्ट में अपना ये मनाया जाता है। करियप्पा के बारे में थोड़ा सा दे रखा है, हल्का फुल्का, ज़्यादा याद नहीं रखने की आवश्यकता, यू कैन लीव इट, ठीक है। हाँ देखो, he was the first Indian commander in chief of army, then commander in chief 1949 में ये बनाए गए थे। 1947 में जो इंडिया पाकिस्तान कन्फ्रंटेशन अपना चल रहा था उसमें भी ये थे, और दो ही आज तक के चीफ हुए हैं इंडियन आर्मी के जो हाईएस्ट रैंक फील्ड मार्शल मिली है, ये सबसे हाईएस्ट रैंक दी जाती है। एक मिली है सैम मानेकशॉ को, जो कि आपके बांग्लादेश लिबरेशन वाले में थे, ठीक है, और सेकंड के एम करियप्पा, ठीक है। बाद में ये इंडिया के हाई कमिश्नर टू ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड 1953 में भी अपॉइंट हुए थे। बस हल्का फुल्का ध्यान रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट मिसलेनियस में आ, कुछ न्यूज़ हैं जो जो इंपॉर्टेंट होंगी सिर्फ उन्हीं को ही देखेंगे। Atal ranking of institution on innovation and achievements, तो इंस्टीट्यूशंस की रैंकिंग वगैरह ये करता है, ठीक है। आईआईटी मद्रास को फर्स्ट रैंक मिली, कोई बात नहीं। इंस्टीट्यूट ऑफ मैथमेटिकल साइंस, इसकी सिक्सटीएथ एनिवर्सरी बनाई गई थी। देखिए मैथमेटिकल साइंस ये आपका founded by Alladi Ramakrishnan 1962, autonomous national institute है। कहाँ लोकेटेड है? साउथ चेन्नई में, अडियार में, ये ध्यान रखोगे, ठीक है, Adyar. And it is funded by department of atomic energy. Chennai याद रखना है मैथमेटिकल साइंस में। एनएमडीसी आयरन और माइंस के कंटेक्स्ट में कुछ चल रहा था। एनडीएमसी।
एक मिनट छोड़ो, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं। नेक्स्ट, जैसे अब अपन फरवरी में जनवरी की न्यूज़ करते हैं तो एक हमारा प्रवासी भारतीय दिवस, ये हमें ध्यान में रखना है। कब मनाया जाता है? नाइन्थ जनवरी को, क्योंकि नौ जनवरी नाइनटीन फिफ्टीन को हमारे महात्मा गांधी जी आए थे, तो ये हर साल ही मनाया जाता है, बस इतना ही ध्यान रखेंगे, ठीक है। साउथ अफ्रीका से memorandum of understanding between India and Turkmenistan पहले साइन किया गया था ऑन डिजास्टर मैनेजमेंट, अभी के लिए कुछ नहीं। अगेन जैसे लोकेशन हमारी है तो तुर्कमेनिस्तान, देखो अफगानिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान के साथ तुर्क और ताजी, ताजी तुर्क आसपास है, इधर ईरान है, इधर इराक है, ठीक है। कैस्पियन सी ये अपनी ट्रिक थी, burger with T, B U R G R और टी, ये सारे के सारे इसमें रहते हैं। एक तुर्कमेनिस्तान हो गया, ठीक है, और बल्गेरिया, यूक्रेन, ठीक है, जॉर्जिया, रशिया, ये सारे के सारे रहते हैं। हमने डिजास्टर मैनेजमेंट में जैसे स्विट्ज़रलैंड है, रशिया है, शार्क कंट्रीज हैं, जर्मनी, जापान, मंगोलिया, बांग्लादेश, काफ़ी कंट्रीज के साथ साइन कर रखा है नोट साइन। और इंडिया और यूके की एफ टी ए नेगोशिएशन चल ही रही है अभी तक, तो कुछ फाइनलाइज हुआ नहीं है, बस ये ध्यान रखें, ठीक है। फिर एक स्कीम है रायत बंधु, ये स्कीम आपको डायरेक्टली याद रखनी है, किस स्टेट की है ये याद रखना है, ठीक है। तेलंगाना गवर्नमेंट की स्कीम है। Basically it is also a DBT scheme, farmers को डायरेक्टली <clears throat> आपके पैसे दिए जाते हैं। यहाँ पे मेन चीज़ क्या है कि रायत बंधु स्कीम में आपको स्टेट गवर्नमेंट फंड करती है। जैसे अपने पास पीएम किसान है, उसमें आपको छः हज़ार रुपये दिए जाते हैं, दो दो हज़ार रुपये, और over a period of one year. यहाँ पे क्या है कि five thousand rupees per acre per crop per season, ठीक है। तो एक एकड़ में आपको एक सीजन में पाँच हज़ार रुपये मिलेंगे, यानी अगर हम दो सीजन में उगा रहे हैं तो हमें दस हज़ार मिल जाएंगे, और अगर आप तीन सीजन की ले रहे हो फसल तो आपको पंद्रह हज़ार मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ बस ध्यान में रखनी है, ध्यान रखना है तेलंगाना रायत बंधु पीएम किसान जैसे ही हमारी स्कीम है। बेसिकली क्या है कि इनपुट कॉस्ट आजकल ज़्यादा बढ़ रही है, तो अब फार्मर है उसको पैसे उठाने पड़ते हैं मनी लेंडर से, तो सरकार उसको सपोर्ट करना चाह रही है इसके through. National annual conference on Sahodaya school complex, ठीक है। देखिए Sahodaya, the idea of Sahodaya complex सबसे पहले 1966 में एजुकेशन कमीशन ने आपका प्रोपोगेट किया था। तो ये है एक voluntary organisation of the school who through multiple choices have agreed to come together एक systematic and system wide renewal of total education process. ये अपने आराम से काम करते हैं। बेसिकली सहोदय का मतलब होता है सिक्स एरियाज में ये स्कूल जो है वो काम कर रहे होते हैं, जैसे कि education management, evaluation, human resource mobilization, value oriented school climate, professional growth of teachers, vocationalization of education and all this. ठीक है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, नोट मच।
ठीक है, तो ये अपने हो गए हैं फरवरी के। नेक्स्ट हम शुरू करेंगे मार्च के। मार्च के अब अपन नेक्स्ट वेडनेसडे से ही शुरू करेंगे। ठीक है, तो अभी आ, कल देखता हूँ क्योंकि अब HCS के इंटरव्यू के रिगार्डिंग थोड़ा सा बिजी हो गया है। अभी दस दिन के बाद ही इंटरव्यू है तो उसमें काफ़ी टाइम लग रहा है। तो आई विल बी सेइंग अगर कल क्लास कर पाऊँगा तो फिर I will share the link, otherwise off मान के चलना है for the next two three days. Wednesday को रिज्यूम कर लेंगे मार्च। ठीक है, तो दैट्स इट। तो आपका जनवरी फरवरी हो गया है, साथ साथ इनको रिवाइज करते रहें, सिंगल लाइनर अपना बनाते रहना है। ठीक है, चलो, तो thank you all for joining the session. Now we will meet in the next class. Till then good bye, take care.